प्रदेश में चुनावी वर्ष चल रहा है, ऐसे में कई दावे विपक्ष भी करता है, कई दावे सरकार भी करती है, कई ऐसे काम हैं जिनको लेकर विपक्ष सरकार को घेरता है, तो वहीं कई ऐसे काम भी हैं जिनका वादा सरकार करती है कि चुनावों से पहले पहले हो जाएगा। हमारे साथ आज कृषि एवं पंचायती राज मंत्री वीरेंद्र कंवर हैं, इनसे भी जानते हैं कि चुनावी वर्ष में जो प्रतिक्रियाएं चल रही हैं, वाद विवाद चल रहे हैं, उसके ऊपर इनका क्या कहना है। विपक्ष के नेता आपके जिला को लेकर एक बड़ी बात कह रहे हैं कि इस बार जिला ऊना में हम पाँच जीरो करेंगे, आप क्या कहेंगे?
सपने देखना सबका अधिकार है और वैसे सपने जो हैं वो श्री मुकेश अग्निहोत्री जी देख रहे हैं। और पंजाब में यही कांग्रेस का नेतृत्व देखता था, वो कहते थे कि हम आएंगे और सरकार बनाएंगे, चन्नी भाई आएगा और सरकार बनाएगा। लेकिन अब जो बाई इलेक्शन हुआ तो आप पूछें ज़रा कांग्रेस कौन से स्थान पर पहुंची, चौथे स्थान पर जो वो पहुंची है। इस बार कुटलैहड़ ही नहीं, जिला ऊना जो है, मैं ये कह रहा हूँ आज आपके सामने, पांचों की पांचों सीटें जो है वो भारतीय जनता पार्टी जीतेगी।
पांच सीटें जीतने का आप अपने जिला से दावा कर रहे हैं, आप सरकार में मंत्री भी हैं। विपक्ष मंत्री पद को लेकर भी एक बड़ी बात कहता है कि जितने भी मंत्री हैं सबका विकास उनके विधानसभा क्षेत्र तक ही सीमित है, आप क्या कहेंगे?
कुटलैहड़ का ही नहीं, पूरे प्रदेश का हमने विकास किया है। एक अगर हम ग्रामीण विकास विभाग को ही ले लेते हैं तो ग्रामीण विकास विभाग में जहाँ ढाई सौ तीन सौ करोड़ खर्च होता था, आज एक हेड में, मनरेगा हेड में हमने साढ़े ग्यारह सौ करोड़ रुपए इस वर्ष खर्च किया। वो कुटलैहड़ में नहीं हुआ, पूरे प्रदेश के अंदर खर्च किया है। और जहाँ रोज़गार भी दिया, वहीं गांव के अंदर आधारभूत ढांचा भी हमने खड़ा किया है। बाकी जो भी मेरे संबंधित इसका गौ सेवा आयोग का जिम्मा था, हमने कहा था कि जो गौवंश जो सड़क पर है, आज छत्तीस हज़ार में से बीस हज़ार गौवंश ज़्यादा जो है वो हमने गौशालाओं में, गौ सेंचुरी में पहुंचाया है। और इस वर्ष के अंत तक हम अधिकांश सड़कें जो है वो खाली करेंगे। तो ये मैंने सिर्फ कुटलैहड़ में नहीं किया, प्रदेश के अंदर किया है। और इसी तरह से नेचुरल फार्मिंग में हमने इस नेचुरल फार्मिंग में कृषि विभाग में शुरू किया था, तो आज एक लाख इकहत्तर हज़ार किसान पूरे प्रदेश से आज नेचुरल फार्मिंग को जो है वो अपना रहे हैं। ये सारे काम अगर मेरे पास जो गांव गरीब किसान से जुड़े हुए विषय थे, हमने उनको प्राथमिकता पर किया है। और आज गांव के अंदर अच्छे मोक्ष धाम, गांव के अंदर एम्बुलेंस रोड, पंचवटी, ये मुख्यमंत्री एक बीघा योजना, ये सारे काम आज प्रदेश में दिखते हैं, काम बोलता है। आज अगर गांव के अंदर जाते हैं तो कहते हैं कि काम की जो है वो कोई कमी सरकार के इन पाँच वर्षों के अंदर नहीं हुई है।
अगर हम राजनीतिक संबोधनों की बात करें तो हमने कभी बड़े नेताओं की ज़ुबान फिसलते हुए देखा, परंतु कभी ये देखने को नहीं मिला कि वीरेंद्र कंवर कभी गुस्सा हुए हों, कुछ हुए हों। परंतु अभी कुछ हफ्ते से मैं देख रहा हूँ, जब से वीरेंद्र कंवर का बिलासपुर दौरा हुआ है, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता जो हैं कई तरह के आरोप लगा रहे हैं, आपको पत्रकार वार्ता तक करनी पड़ी। उस विषय पे आप क्या कुछ कहना चाहेंगे?
देखिए, हमने पूरी पारदर्शिता से काम किया है। विपक्ष का अधिकार है प्रश्न पूछना, क्योंकि पाँच वर्ष हो गए, चुनाव वर्षी, चुनावी वर्ष है, और हमारा भी ये फ़र्ज़ है कि उनके प्रश्नों का उत्तर दें, और हम उनके प्रश्नों का, हर प्रश्न का हमारे पास उत्तर है। हमें कोई घबराने की या पश्चाताप की आवश्यकता नहीं।
आपसे एक आखिरी प्रश्न, जब शीतकालीन सत्र के दौरान हमारी मुलाकात हुई थी, आपने पंचायत प्रतिनिधियों का मानदेय बढ़ाने की बात हमारे साथ की थी। पंचायत से ही जुड़े हुए कई और मुद्दे हैं, चाहे पंचायत सचिवों का मुद्दा हो या फिर पंचायत वेटनरी सहायकों का मुद्दा हो। वीरेंद्र कंवर आज कोई बड़ी घोषणा करेंगे चुनाव से पहले, क्या ये मुद्दे हल होंगे?
देखिए, जब तिहत्तरवें संशोधन के बाद जिला परिषद कैडर खड़ा हुआ था तो उसके तहत नियुक्तियाँ हुई, तब माननीय मुख्यमंत्री जी ग्रामीण विकास मंत्री थे और उन्होंने इस कैडर को खड़ा किया है। और जब भी धूमल जी की सरकार आई और भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी, तो प्रदेश के अंदर इन लोगों के हितों की अगर किसी ने रक्षा की है, अगर तनख्वाहें बढ़ाई, कोई कैडर में जो है वो परिवर्तन किया है, तो वो भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया है। और पिछले वर्ष कांग्रेस की सरकार की थी। कांग्रेस की सरकार में एक पाई तक जो है वो इन लोगों की नहीं बढ़ाई, लेकिन आज चाहे वो पंचायत चौकीदार है, चाहे वो पंचायत सचिव है, जीआरएस है, टीए है, इनके बारे में किसी ने सोचा है तो वो भारतीय जनता पार्टी जयराम ठाकुर जी की सरकार में सोचा है। और और बढ़िया सोचेंगे, मुख्यमंत्री जी चिंतित हैं और जल्दी इस विषय पे कोई बड़ा निर्णय लेंगे।
विपक्ष के नेता तो कह रहे हैं हम जैसे ही सत्ता में आएंगे पंचायत सचिवों को भी पंचायती राज विभाग में मर्ज करेंगे, वेटनरी सहायक हैं उनकी जो समस्याएं आ रही हैं उनको भी तुरंत ही समाधान कर दिया जाएगा।
जब थे तो कुछ नहीं किया, अब आएंगे ही नहीं तो करेंगे क्या?
तो आप वादा करते हैं चुनावों से पहले करने का?
देखिए, मैंने कहा कि मुख्यमंत्री जी की बड़ी जो है वो चिंता उनके प्रति है और ज़रूर करेंगे, अवश्य करेंगे।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
ये थे हमारे साथ पंचायती राज एवं कृषि मंत्री वीरेंद्र कंवर, जिन्होंने साफ तौर पर कहा है चाहे वो पंचायत सचिवों का मुद्दा हो, पंचायत वेटनरी सहायकों का मुद्दा हो, चुनावों से पहले पहले ये मसला हल कर दिया जाएगा। वहीं विपक्ष के ऊपर भी एक बड़ी बात कही थी कि जब सत्ता में थे तब क्यों नहीं कर पाए। रही रामलाल ठाकुर की बात, तो जो उन्होंने टिप्पणियां कही हैं, इन्होंने उसके ऊपर भी एक बड़ी बात कही है कि विपक्ष का काम है सवाल खड़े करना, परंतु हमारे पास भी साढ़े चार वर्षों का पूरा लेखा जोखा है। तो फिलहाल Tinge Bharat में अभी के लिए बस इतना ही। नमस्कार।
विनय, कल दिया था मैंने।